हाई फ्रेंट्स विल्कन चैनल फैट कनेशा तो दोस्तो बुलबुल पक्षी का घर में आना क्या अर्थ होता है? यानि कि भगवान हमें क्या संके देना जाते है? जिया दोस्तो आकसर देखा होगा कि घर में अकसर आपके चट पर या दोस्तो जाते माते यदि आप बुलबुल पक्षी को देखते हो तो दोस्तो इसका क्या अर्थ होता है? सुबे दोपर शाम को कभी भी देखते हो या घर में आपके बुलबुल पक्षी आता है, गोसला बनाता है तो दोस्तो इसका क्या संकेत होता है? तो दोस्तो ये चानलेस पहले मेरी चानल को सब्सक्राइब आशे करें बेले कान प्रेस पर के आल बटन पर क्लिक जोरू करें तो चलो शुरूआज करते हैं वीडियो से तो दोस्तो बुलबल पक्षी का घर में आना शूब होता है या आशूब होता है इससे पहले जानते दोस्तो बुलबल पक्षी के बारे में कुछ रोचक फैक्ट्स तो दोस्तो बुलबल पक्षी चोटे से मद्दे माकर के होते हैं और उनकी बहुत सारी प्रजातिया विबिन भागों में पाई जाती है ये चीडिया घरो बगेचे और खुले मैदान में पाई जाते हैं बुलबुल की पैचान उनके रंग बिरंगी पंखो और मदून गायन से हो सकती है इनका पंख का आन तोर पर हरे पिले लाल या नीले रंग के होते हैं दोस्तों उनकी आवाज में मदूरता होती है और ये अकेलिया समय में मिलकर गाते हैं बुलबुल अकेलिया जियोड़ी में खाने के लिए फल, छोटे कीडो और नेक्टर का सेवन करते हैं दोस्तों उनका आर मुख्य रूप से फलो पर आधारित होता है बुलबुल के पंकों की चुराई और शुंगार उनकी सुन्दरता का हिस्सा बनाते हैं दोस्तों और ये देखने में बहुती आकर्शक लगते हैं इनके प्राकृतिक और विवित रंग की प्रदेशित करते हैं कि प्रकुरूती की कितनी सुन्दरता विवित्ता होती है तो दोस्तो ये दिखने में बहुती सुन्दर होते है और इनकी आवाज सुरेली होती है दोस्तो यादी ऐसा पक्षी आपके घर में आ जाए आपको दिख जाए जिया दोस्तो चत पर आ जाए या घर में गोसला बना ले तो ये आपके लिए बहुती शूप माना जाता है दोस्तो बुलुल का घर में आना यानि की खुशिया का घजाना होता है जा दोस्तो आपको कोई बहुत बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है आपके अच्छी दिनों की शुरुवात होने वाली है दोस्तो इससे पता चलता है कि महालक्षमी के क्रिपा आपके घर के उपर होने वाली है जल्द ही आपके दोस्तो जल्द ही आपके नए काम बनने वाले है दोस्तो महालक्षमी का आगमन आपके घर पर होने वाला है दोस्तो जब भी बुलबुल का आपके घर पर आता है तो घुशला बनाता है तो ये सबी प्रकार की बुरी शक्तियों को नाश कर देता है और आपके घर में खुशिया लेकर रहाता है दोस्तो यदि आपसे किस रोगों से पीडित हो तो आपकी सारी गंबिर विमारी दूर हो जाती है और आपके घर में खुशिया का ख़जाना लेकर आते है दोस्तो जब भी बुलबुल पक्षिया आपके घर पर आए आपके चट पर आई या दीखाए दे तो मनी मन जैसरी महालक्षमिनमा इस मंतर का ग्यारवार उचरन आवश्य करें इससे माता तुरन प्रसन होती है और जल्दी ही आपके घर पर आगमन कर दी है दोस्तो जब भी ऐसा हो तो मनी मन जैसरी महालक्षमिनमा इस मंतर का जाप आवश्य करें दोस्तो आपकी सारी बनुकामना आवश्य पूरी होगी दोस्तो आपके वीडियो कैसा लगा अच्छा लगाओ तो लाइक शेर और कमेंट्स जरूर किजिगा और कमेंट्स में जैसर आवश्य पूरी महालक्षमिनमा आवश्य लिगेगा तान्योत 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 तान्योत